अगर हम अपने घर में रह रहे हैं और थोड़ी सी टूट फूट होती है तो हम परेशान होंगे, और अगर हम किराए के घर में रह रहे हैं, टूट फूट वहाँ भी होगी, तब हम परेशान नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि हम घर में अच्छे से नहीं रह रहे थे, ऐसा नहीं है कि हमें घर में कोई असुविधा थी, कोई दुविधा थी। मैं जानता हूँ हम बड़ी सुविधापूर्वक रह रहे थे, लेकिन फिर भी जब थोड़ी सी समस्या आती है, घर पर कोई आपत्ति आती है, मेरा घर हो तो मैं परेशान हो जाता हूँ, मेरा पूरा दिन चिंता में बीत जाता है, रात को नींद नहीं आती। और यदि मैं किराए के घर में रह रहा हूँ, घर की सफाई मैं तब भी रखता था, बल्कि ज्यादा रखता था पहले से। अपने घर की सफाई मैं बिल्कुल ना रखता हूँ, लेकिन अगर घर किराए का है तो सफाई ज्यादा रखूँगा। अगर घर किराए का है तो दीवारों पर निशान नहीं पड़ेंगे। अगर घर किराए का है तो फिर मैं दुरुपयोग नहीं करता, लेकिन घर अपना है तो दुरुपयोग भी होता है, दीवारें भी खराब होती हैं, और साथ ही साथ कोई जरा सी खरोंच आ जाए तो दर्द भी उतना ही होता है। आजकल लोगों में एक ट्रेंड चला हुआ है, आप में से जो लोग जॉब करते हैं, अपने कार्य पर जाते हैं, ऑफिस में जाते हैं, दो ही तरीके होते हैं। कॉरपोरेट जगत में जो लोग काम कर रहे हैं वो इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि या तो आप अपनी गाड़ी लेकर के जाओ ऑफिस में, लेकिन अगर आप एक जॉब पर जा रहे हैं तो एक बेटर तरीका है, बेहतर तरीका है, आप एक कैब लीजिए और कैब में जाइए। लोग अधिकतर कैब को चुनते हैं। कारण क्या होता है? गाड़ी अपनी हो तो जिम्मेदारी अपनी, गाड़ी अपनी हो तो ड्राइवर आप खुद, गाड़ी अपनी है तो आप ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, परेशान आप। लेकिन अगर गाड़ी आपकी नहीं है, गाड़ी किराए की है तो, तो फिर आप इतने परेशान नहीं होते। खरोंच आ जाए तो आपको समस्या नहीं आती, डीजल कितना जल रहा है, क्या कुछ हो रहा है, वो आपकी समस्या नहीं है, अपनी में आपकी समस्या। ishopanishad कहता है जीने का सबसे अच्छा तरीका है, सबसे पहले ये मान लीजिए कि मेरा नहीं है। ये सब सोच का फर्क है, मानने का फर्क है। जैसे मैंने आपको कहा कि आप किसी घर को किराए पर लेते हैं तो दो तीन महीने के लिए तो नहीं लेते, आप कहीं रह रहे हैं तो दो तीन साल के लिए रहते हैं और वो अपने जैसा ही लगता है, लेकिन फिर भी आपको पीछे कहीं बैकग्राउंड में पता है कि घर मेरा नहीं है। रहते वैसा ही है जैसे अपने घर में रहते हैं, लेकिन समस्याएँ कम होती हैं, दुख कम होता है। कोई आपत्ति आ जाए तो आपको समस्या नहीं है। मान लीजिए भूकंप आ जाए तो, अब घर तो दोनों गिरे हैं, मेरा भी गिरा है और किराए का भी गिरेगा, दोनों ही गिरेंगे। लेकिन घर अगर किराए का गिरेगा तो मैं आराम से निश्चिंत रहूँगा, दूसरा ले लेंगे। और घर अगर मेरा गिरा है तो, तो मुझे भूख नहीं लगेगी। मुझसे कोई फोन पर बात करेगा तो शायद मैं रो भी पड़ूं। छोटी मोटी बात नहीं होती अपना घर गिरना। इसलिए उपनिषद कहती है ईशावास्यम इदम सर्वम, ये जो पूरा संसार है ये आपका नहीं है।
आपका नहीं है तो आप चिंता में नहीं पड़ेंगे कभी। आपका नहीं है तो मेहनत आप पूरी करेंगे, जैसे किराए के घर में कर रहे थे। आपका नहीं है आप साफ़ सफ़ाई भी बाकायदा रखेंगे, जैसे किराए के घर में रखते हैं। लेकिन अगर घर आपका नहीं है तो एक बड़ा लाभ आपको यह मिलेगा कि उसको छोड़ते समय समस्या नहीं होगी। हम पुराने समय में कुछ फ़िल्में देखा करते थे, बड़ी भावुक फ़िल्में हुआ करती थी। एक व्यक्ति ने अपना घर बनाया और अगर बच्चे अच्छे नहीं निकले निकले तो घर को छोड़ करके जाना पड़ता था। अब सोचिए, एक व्यक्ति ने अपना घर बनाया, उसे घर को छोड़कर जाना पड़ रहा है, तो एक ऐसा दृश्य आता था, सब रो रहे हैं, आदमी मुड़ मुड़ के देख रहा है व्यक्ति अपने घर को, कितने आशाओं से इसको बनाया था और आज इसे छोड़ना पड़ रहा है। अगर मुझे अपने घर को छोड़ते समय आँखों से आँसू निकल रहे हैं तो ये कोई अखबारों में लिखने लायक बात नहीं है, ये कोई इतिहास में दर्ज करने की बात नहीं है कि मैं घर छोड़ते समय रोया। कमजोरी है मेरी ये, ये मेरे जीने का गलत तरीका है, ये मेरे तौर तरीकों पर सवालिया निशान खड़ा करता है। मैं गलत तरह से जिया, मैंने पत्थरों को अपना समझा, तभी तो उसको छोड़ते समय रो रहे हैं। मैंने मिट्टी को अपना समझ लिया, मैं उस पर रो रहा हूँ। भावनाएँ अलग चीज होती हैं, तथ्य अलग बात होती है। और तथ्य यही है, घर छोड़ते समय व्यक्ति रो रहा है, मतलब उसके जीने में कहीं ना कहीं समस्या थी और आज भी है। इसलिए उपनिषद तो स्पष्ट एक बात कहती है, उपनिषद कोई लाग लपेट वाली बात नहीं करती। उसकी पहली पंक्ति हमारी अधिकतर समस्याओं का समाधान करती है। पहले ये मानिए कि इदम सर्वम, जो कुछ तुम्हें अपने सामने दिखाई दे रहा है, जो कुछ भी, उसको दो तरीके से मानकर जीवन जिया जा सकता है। या तो वो मेरा है, यानी उसे अपना बनाने की कोशिश की जाए, प्रयास की जाए, या फिर दूसरा तरीका है कि आप उसे किराए का मान करके चलिए। प्राचीन काल में ऐसा हुआ करता था और वो पद्धति ज्यादा बेहतर थी। प्राचीन काल में जितनी भी भूमि हुआ करती थी वो राजाओं के अधिकार में हुआ करती थी, वो राज्य की हुआ करती थी, और लोगों को उस पर, जैसे आजकल लीज पर दे देते हैं, तो बस उतना ही अधिकार हुआ करता था। आपने पुराने समय में सुना होगा कि किसी ब्राह्मण ने बहुत अच्छी योग्यता अर्जित की, बहुत अच्छे शास्त्र लिखे, तो राजा उसको किसी गाँव की जमींदारी दे दिया करते थे, जाओ जब तक तुम हो ये जमीन इतनी तुम्हारी, ये गाँव तुम्हारा। उसकी मृत्यु के बाद वो गाँव फिर राज्य का हो जाया करता था। इस तरह से कोई भी व्यक्ति कुछ अच्छा कार्य करता था तो उसे पुरस्कार में एक पूरा गाँव दे दिया जाता था, उसकी जमींदारी दे दी जाती थी, लेकिन वो स्थायी उसके पास नहीं होता था। उसके बाद में वो फिर राज्य का हो जाता था, फिर कोई व्यक्ति आएगा, उसकी योग्यता अनुसार फिर उसे मिल जाएगा।
आज क्या होता है, अगर किसी व्यक्ति के पास पचास बीघा ज़मीन है, सौ बीघा ज़मीन है, तो वो उसकी है, फिर उसके बेटों की, फिर उसके बेटों की। यानी कि अगर बेटे ने बिल्कुल भी कुछ काम नहीं किया तो भी सौ बीघा ज़मीन उसके पास है, तो भी उसके पास जीने के लिए औरों से ज़्यादा साधन है। अब इसमें आप देखिए, सामाजिक दृष्टि से भी उपनिषद आपको बहुत कुछ सिखाती है, सामाजिक तौर तरीके भी सिखाती है। अब देखिए, सामाजिक रूप से इसमें क्या विकृति आई कि अगर एक व्यक्ति जन्म से बहुत अधिक गरीब है, दरिद्र है, वो कितना योग्य क्यों ना हो जाए, कितना ही अधिक पढ़ क्यों ना ले। अच्छा, मैं एक निवेदन कर दूँ, बार बार मेरे पास संदेश आ रहे हैं, कृपया व्हाट्सएप ना भेजें। मैं भी जानता हूँ कि सौ से ज्यादा हो गए हैं और अब लोग जुड़ नहीं पा रहे हैं, कल से इसका समाधान हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति बहुत अधिक योग्य है, पढ़ लिया, लिख लिया, योग्य बन गया, लेकिन उसको अब बचपन से विरासत में कोई जमीन नहीं मिली, कोई बहुत बड़ी संपत्ति नहीं मिली, अब उसकी योग्यता बेचारे की किसी काम की नहीं रह जाती। जरूरी नहीं है सबको नौकरी मिल जाए, जरूरी नहीं है सबका बहुत बड़ा व्यवसाय खड़ा हो जाए, लेकिन अगर कोई व्यक्ति भले ही अनपढ़ है, भले ही अयोग्य है, पर पिता की जमीन है, वो फिर भी उस समझदार, पढ़े लिखे, बुद्धिमान, धार्मिक व्यक्ति से सुखमय जीवन व्यतीत करेगा। बताइए, ये अपने आप में सामाजिक दृष्टि से अन्याय है या नहीं? ये बहुत बड़ा अन्याय है। इसे दूर करने का कोई तरीका? ईशावास्यमिदम सर्वम। संपत्ति सदैव राज्य की होगी, व्यक्ति केवल अपने जीवन भर उपयोग कर पाएँगे, उसके बाद फिर राज्य की हो जाएगी, फिर कोई योग्य व्यक्ति आएगा, फिर उसको वो संपत्ति मिलेगी, क्योंकि ये संसार ऐसे ही चल रहा है। ईश्वर किसी को भी स्थायी नहीं देता कुछ भी। आपको शरीर मिला, ये शरीर पंचतत्वों का बना हुआ है, प्रकृति का बना हुआ है। आपको रहने के लिए एक घर मिला, माता पिता मिले, परिस्थितियाँ मिली, क्योंकि वो आपकी योग्यता थी, मेरे पिछले जन्मों के कर्म थे। और अब जबकि मैंने उस पूरे का अपने पुण्यों का उपयोग कर लिया, अब मैं जब इस संसार को छोड़ करके जाऊँगा तब किसी दूसरे योग्य व्यक्ति को वो शरीर, ऐसे ही माता पिता, संसार में रहने के लिए व्यवस्थाएँ मिलेंगी। लेकिन आपने देखा होगा अधिकतर व्यक्ति संसार को छोड़ते समय बहुत रोते हैं, बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि उन्हें ये सूत्र याद नहीं हुआ, ईशावास्यम इदम सर्वम। इस संसार में जो कुछ भी है वो राज्य का है, और ये संसार का राज्य ईश्वर का है। ईशावास्यम, भगवान ही इस संसार में स्थायी रूप से निवास कर सकते हैं और कोई स्थायी रूप से निवास नहीं कर सकता।
एक छोटा सा सूत्र आपके व्यक्तिगत जीवन में भी समस्याओं का समाधान करता है कि चीजों को अपना मान करके रहिए ही मत, कभी कभी भी छोड़कर जाना पड़ सकता है। और जिस दिन आपको, आपने उसको अपना मान लिया, उस दिन छोड़ने में बहुत समस्या होगी। उस दिन उसकी एक खरोंच भी आपको परेशान कर सकती है। इसी तरह से अगर आप सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं तो संपत्ति सारी राज्य की होनी चाहिए। ईशावास्यम, जो संसार का ईश्वर है, जो देश का ईश्वर है, संपत्ति उसकी, बाकी सब किराएदार। एक और सूत्र, एक और जीने का तरीका आप इसमें से देख सकते हैं कि जब हम किसी दूसरे को स्वीकृति देना शुरू कर देते हैं, वहाँ से हमारी आधी समस्या समाप्त हो जाती है। उदाहरण के रूप में एक बड़ा प्रसिद्ध वाक्य है, समाजशास्त्र में बार-बार दोहराया जाता है, निबंध लिखे जाते हैं तो लिखा जाता है, और कहा जाता है मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, अकेले नहीं रह सकता। सामाजिक प्राणी है तो समाज में रहना पड़ेगा। कोई भी व्यक्ति अकेले आज तक ना कुछ कर पाया ना आगे कुछ कर पाएगा। अगर हम अकेले बैठ करके अपने लिए कपड़े भी सिलने लगे, जूते भी बनाने लगे, घर भी बनाने लगे, कपड़े भी बनाने लगे, तो हमें लगेगा कि हमारा आधे से अधिक जीवन तो केवल इन्हीं कामों में व्यतीत हो गया। तो फिर हम अपने बाकी के कार्य कब करेंगे, मैं अपने उद्देश्य कब पूरा करूँगा। एक व्यक्ति कपड़े भी अपने लिए बनाए तो पता चला एक दिन तो उसका कपड़े बनाने में निकल गए, एक दिन उसके पास जूते ही नहीं थे, खाना ही नहीं था। अगले दिन खाना उगाने में या खाना उत्पन्न करने में किसी भी तरह से अर्जित करने में समय लगाए तो पता चला अभी तक तो जूते ही नहीं है, अभी तक तो बेघर है। फिर घर बनाने में समय लगाए, तब तक पता चला कि कपड़े फट गए। आदमी इन्हीं में उलझा रहेगा, बल्कि सही बताऊँ तो अच्छे से जी भी नहीं पाएगा। इसलिए कहा जाता है मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, उसे समाज के साथ रहना है। और इसका केवल इतना मतलब नहीं है कि उसे झुंड बना करके रहना है, इसका यह मतलब है कि आपको दूसरे पर निर्भर रहना है, आपको दूसरे को स्वीकृति देनी है। हाँ, दूसरा भी है, उसका भी अस्तित्व इस संसार में है, उसके भी अधिकार इस संसार में हैं। अगर मेरे अधिकार हैं तो मेरे भाई के भी अधिकार हैं। अगर मेरा अधिकार है तो मेरे घर के बाहर घूम रहे एक पशु का भी इस प्रकृति पर अधिकार है, एक पेड़ पर बैठी चिड़िया का भी इस प्रकृति पर अधिकार है। और अगर उस चिड़िया का भी इस प्रकृति पर अधिकार है तो जब हम किसी पुराने पेड़, किसी पुराने दरख्त को काट देते हैं, काटते समय क्या ये मन में आया कि मैं केवल पेड़ नहीं काट रहा हूँ, बल्कि मैं 10-12 पक्षियों का घर उजाड़ रहा हूँ? क्या ये दूसरे के अस्तित्व को स्वीकृति दी मैंने? नहीं। मुझे लगता है अस्तित्व तो केवल मेरा है, फर्नीचर तो केवल मेरे घर में अच्छा होना चाहिए, सुविधाएँ तो केवल मेरे घर में अच्छी होनी चाहिए, चमचमाता घर तो केवल मेरा होना चाहिए, और दूसरे का घर जो चमचमाता भी नहीं था, केवल प्राकृतिक रूप से पेड़ के तने की एक खोखर में जिसने अपने अंडे दिए हुए थे, अपना छोटा सा बसेरा बनाया हुआ था, उस प्राणी को तो जीवन जीने का अधिकार ही नहीं दिया हमने, दूसरे को स्वीकृति नहीं दी। ये स्वीकृति सबसे पहले हमें देनी होती है ईश्वर के रूप में कि ईशावास्यम इदम सर्वम, इस संसार में अगर कोई है मेरे से पहले तो वो ईश्वर है। और दूसरी स्वीकृति मुझे देनी होती है कि मेरे अतिरिक्त भी इस ईश्वर की प्रजाएँ इस संसार में रहती हैं, मैं केवल किराएदार हूँ। ये मंत्र केवल सामान्य मंत्र नहीं है, ये पूरे के पूरी कर्म फल व्यवस्था को अपने भीतर समेटे हुए है। आगे अगर आप इस पर बढ़ेंगे, ईशावास्यम इदम सर्वम यत किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृधः कस्य स्विद्धनम। मंत्र सुनने में बड़ा सरल सा है, अर्थ भी देखेंगे तो थोड़ा लगेगा कि आसानी से समझ में आ गया, पर गहराई बहुत अधिक है। मंत्र कहता है ईशावास्यम इदम सर्वम, इस संसार के हर एक कण में ईश्वर का निवास है, वही निवास कर सकता है। कमाल की बात है, यहाँ पंक्ति ऐसे नहीं लिखी, दो तरीके होते हैं पंक्ति को लिखने के। एक तो मैं लिखूं कि ये व्यक्ति भोजन खाता है, दूसरा तरीका है पंक्ति लिखने का, यही व्यक्ति भोजन खा सकता है, भोजन खाने की योग्यता इस व्यक्ति में है। तो दोनों में क्या अंतर है? यह व्यक्ति भोजन खाता है, इसका अर्थ सीधा सा सीधा सा यह निकल जाएगा, यह व्यक्ति भोजन खाता है यानी कि यह व्यक्ति कुछ गलत चीजें नहीं खाता है, ये मांस नहीं खाता है, ये अन्य कोई चीज नहीं खाता, ये भोजन खाता है यानी कि इसका जीवन अच्छा है। लेकिन अगर मैं कहूँ भोजन को ये व्यक्ति खा सकता है, इसका अर्थ निकला भोजन को ये खा सकता है, बाकी नहीं खा सकते। उपनिषद ने इसी एंगल से, इसी तरीके से वाक्य को बनाया, ईशावास्यम इदम इदम सर्वम, ये पूरा जगत ईशावास्यम भगवान के द्वारा निवास करने योग्य है। तो बाकी क्या है? बाकी तो आएँगे और जाएँगे। जिसमें कम बुद्धि है, जिसके जीवन जीने के तरीके गलत हैं, वो इसे अपना मान करके बैठ जाएगा और हर कदम पर दुखी होगा, क्योंकि हर कुछ चीज छीट छूटेगी। क्यों छूटेगी? क्योंकि अगली लाइन पढ़िए, यत किंच जगत्याम जगत, किस संसार में ईश्वर निवास कर रहा है या किस संसार में निवास करने का अधिकार केवल ईश्वर को है, स्थायी निवास केवल ईश्वर को है। वो जगत कैसा है? जगत्याम जगत, वो लगातार चलने वाला है, आज नहीं तो कल बदलेगा, बदलना उसका स्वभाव है। जगत शब्द का मतलब ही होता है जो लगातार गति कर रहा है, जिसमें मूवमेंट है, जो बदलने का स्वभाव रखता है, जो आज जैसा है कल वैसा नहीं रहेगा। आज आपके पास है कल किसी और के पास रहेगा, आज यहाँ है तो कल कहीं और होगा। जगत, और ये जो बाहर जगत दिखाई दे रहा है इसका स्वभाव तो है ही चलने का, बदलने का, आज यहाँ तो कल वहाँ होने का। दरअसल ये संसार जिस मटेरियल से बना है ना, अगर इसके भीतर जरा नजर गड़ाएँगे, अगर इसके भीतर दृष्टि डालेंगे तो पता चलेगा इस संसार के भीतर भी एक छोटे से छोटा कण भी लगातार गति कर रहा है, उसमें भी सक्रियता है। इसीलिए तो ये संसार कभी आपका कभी किसी और का। स्थायी निवास कौन कर सकता है? ईश्वर कर सकता है। अगर इस सच को स्वीकार समय रहते नहीं कर लिया, अगर इसे 18 वर्ष की आयु में स्वीकार नहीं किया, तो ये आगे कभी स्वीकार नहीं होगा। क्योंकि ये जो 13-14 वर्ष से लेकर के और ये 25-26 वर्ष तक की अवस्था होती है, ये अवस्था हमारी जीने के तरीकों को डेवलप करती है। हम किस तरह जिएँगे ये आधार यही 10-12 वर्ष होते हैं। तो अगर समय रहते हमने ये नहीं सीख लिया कि कुछ भी कभी भी मुझे मिल सकता है और कभी भी मुझसे छूट सकता है, तो जब मिलेगा उस दिन जो मुझे प्रसन्नता होगी शायद वो मेरे लिए घातक बन जाए। बावड़े हो जाते हैं लोग मिलने पर, कुछ दूसरे को तुच्छ समझने लगते हैं। थोड़ा सा जेब में पैसा क्या आए, सामने वाले का अपमान शुरू कर देते हैं, उसे अपने सामने कुछ समझते नहीं। ये मिलने पर पागलपन पैदा हो, ये मिलने का पागलपन है, ये प्राप्ति का अवसाद है, ये भी एक अवसाद है, ये भी एक तनाव है, ये भी एक चिंता है। मुझे कुछ मिल गया तो मैं सामने वाले को कुछ समझ ही नहीं रहा हूँ, कदम कदम पर उसका अपमान कर रहा हूँ, उसे तुच्छ समझ रहा हूँ, अब ये कह करके बुला रहा हूँ उसको, तू कह करके बुलाने लगा हूँ उसको, चुटकी मारकर बुलाने लगा हूँ उसको। जब उसके सामने से गुजरता हूँ तो जान पूछ कर वो कपड़े पहन करके निकलता हूँ जिसको देख करके सामने वाला परेशान हो जाए। मैं पैदल भी जा सकता था, थोड़ी दूर का रास्ता था, लेकिन मुझे पता है कि मैं किसी कार्यक्रम में जा रहा हूँ, मेरे पुराने मित्र भी आएँगे, तो मैं गाड़ी लेकर के जाऊँगा। जा पैदल भी सकता था, रास्ता दूर का नहीं है, पास में ही है, बिल्कुल दस कदम पर है, गाड़ी लेकर के जाऊँगा ताकि लोग देखें, परेशान हो। ये मानसिक पागलपन नहीं तो और क्या है कि जिसको प्रयोग करके आपका कोई उद्देश्य पूरा नहीं हो रहा, जिस गाड़ी में बैठकर अभी आपका कोई उद्देश्य नहीं है, दस कदम जाना है, आप फिर भी उसे लेकर के जा रहे हो, केवल और केवल इसलिए सामने वाला परेशान हो जाए। अच्छा सोचिए, बचपन में हम एक काम किया करते थे। बचपन में कोई चींटी चलती हमें दिखाई दे जाए, कोई मकोड़ा चलता दिखाई दे जाए, तो हम उसे बेवजह छेड़ने लगते थे। आपको याद होगा बचपन में बच्चे बहुत करते थे ऐसा। जंगल में तितलियाँ होती थी, तितलियों को पकड़ते थे और पकड़ करके, एक तो यही नहीं पता क्यों पकड़ते थे, बस रंग बिरंगी नगल लगा करती थी, उनके पर काट दिया करते थे हम। जान पूछ करके जब हम उन तितलियों को, उन चींटियों को, उन मेंढकों को ढेले मारा करते थे, याद होगा शायद बचपन में बच्चे बहुत करते हैं, तो बड़े लोग डांट दिया करते थे और कहते थे तेरा क्या बिगाड़ रहा है भाई, वो क्यों परेशान कर रहे हो उसको, वो आराम से रह रहा है, रहने दो।
हालाँकि माता पिता सीधे सीधे बोलते नहीं थे, पर भाव यही रहता था कि ये मानसिक पागलपन है, जो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ रहा उसे ज़बरदस्ती क्यों परेशान कर रहे हो? बिना बात क्यों परेशान कर रहे हो उसको? सोच करके देखिए, हमारी उम्र बढ़ गई है, आयु बढ़ गई है मनुष्य की, मनुष्य बड़ा हो जाता है, आयु 25-30 वर्ष हो जाती है, क्या आज भी वो यही काम नहीं कर रहा? आज भी वो यही काम कर रहा है कि किसी को केवल परेशान करने के लिए, किसी को केवल दुखी करने के लिए, किसी को केवल चढ़ाने के लिए ढेला नहीं मार रहा, पर वो ज़बरदस्ती अपना ग्लैमरस दिखाना, अपना लग्जरी जीवन जीने का तरीका दिखाना, वो और कोई उद्देश्य नहीं है, सामने वाले के मन को ठेस पहुंचाना मात्र है कि देखो आज मैं कहाँ और तुम कहाँ। सामने वाले के अच्छे भले चलते जीवन में खलल डालने का काम है। ये मानसिक पागलपन है। और इस पागलपन में केवल सामने वाला परेशान नहीं होता, वो तो परेशान तब होगा जब उसे आपका ये जीवन दिखाई देगा, अपने ऊपर हीन भावना उत्पन्न होगी, वो तो केवल तब परेशान होगा। और ज़रूरी नहीं है हो जाए, आवश्यक नहीं है, व्यक्ति अपने जीवन से संतुष्ट भी हो सकता है। आपके पास ढेरों सामान क्यों ना हो, आपके पास जीवन जीने के वो सामान क्यों ना हो जो सामान्यों को नहीं मिलते, अच्छे से अच्छा घर, अच्छे से अच्छी गाड़ी क्यों ना हो, हो सकता है सामने वाला अपने से संतुष्ट हो, आपका इतना सब साजो सामान देखकर भी शायद उस पर कोई फर्क ना पड़े, लेकिन हम पर फर्क पड़ चुका है। जिसने योजना बनाई हुई थी उस पर फर्क पड़ चुका है, क्योंकि उसने पहली रात को, उसे पता है सुबह जाना है, पहली रात उसके दिमाग में बस यही चला कि सामने वाले पर क्या असर पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या रिएक्शन होगा उसका। उसकी नींद तो खराब हो गई, दूसरे की तो हुई कि नहीं हुई पता नहीं, पर करने वाले की जरूर हो गई। ये मानसिक पागलपन है और इस पागलपन को लेकर के हम जब जीवन बिता देते हैं पूरा। अभी मैं एक छोटी सी फिल्म देख रहा था, अभी नहीं मतलब पाँच सात दिन पहले, और आप लोगों को अवसर मिले तो उस फिल्म को जरूर देखिएगा। मैं विशेष रूप से कहूँगा फिल्में देखनी चाहिए, ये कचरा तो बिल्कुल नहीं देखना चाहिए, पर बहुत अच्छी चीजें, जैसे प्राचीन काल में कथाएँ होती थी, पहले लिख करके कथाएँ परोसी जाती थी, आजकल साधन बदल गए हैं तो वीडियो की रिकॉर्डिंग करके और तब कथाएँ परोसी जाती हैं जिनको हम फिल्म कह देते हैं, लेकिन अच्छी होनी चाहिए तो जरूर देखिएगा। फिल्म आपको नेटफ्लिक्स पर मिल जाएगी, हॉलीवुड की है, अ मैन कॉल्ड ऑटो। अगर आपको अवसर मिले तो देखिएगा उसको, a man called Otto, O T T O करके स्पेलिंग है। उसमें बताया गया कि दो मित्र होते हैं और उन मित्रों की मित्रता आपस में खराब क्यों हुई। इतना सुंदर चलचित्र है कि आप जब उस चलचित्र को, फिल्म को देख करके उठोगे तो निश्चित रूप से आपके जीवन जीने के तरीकों में बदलाव आएगा।
आप थोड़ी देर तो स्तब्ध बैठे रह जाओगे कि क्या संदेश दिया इस फ़िल्म ने। दो मित्र होते हैं, आपस में अच्छे से सुकून से जी रहे होते हैं, एक दूसरे के बड़े घनिष्ठ मित्र होते हैं, आपत्ति में हमेशा साथ रहने के लिए तैयार होते हैं। लेकिन एक दिन एक मित्र, उसकी नौकरी लगती है या व्यवसाय में कोई लाभ होता है, पर वो गाड़ी लेकर के आता है। गाड़ी लेकर के आगे गैराज में खड़ी कर दी, कोई बात नहीं। लेकिन आगे एक काम शुरू होता है जो हम सब करते हैं लगभग। वो अपने मित्र के पास जाता है, दोनों टहल रहे होते हैं, बोले, आओ तुम्हें कुछ दिखाना है। जान पूछ कर ले गया उसको, आओ तुम्हें कुछ दिखाना है। गैराज का शटर खोला और शटर खोल करके उसे अपनी गाड़ी दिखाई, देखो ये मेरी गाड़ी। उद्देश्य ये नहीं था कि आओ कुछ प्रसन्नता मनाते हैं, तुम भी खुश हो, हम भी होते हैं ना, हाथ में मिठाई का डब्बा भी नहीं है, चेहरे पर कोई बहुत अधिक शानदार भाव भी नहीं है, बस केवल परख रहा है इसकी आँखों में क्या आया। गाड़ी दिखा करके व्यक्ति सोच रहा है। अब सामने वाले के मन में भी आई यही बात। दो तीन दिन बाद उसको भी लगा कि अरे मेरे मित्र ने इतनी अच्छी गाड़ी खरीदी, वो भी खरीद करके लाया और टहलते हुए कहा आओ तुम्हें कुछ दिखाना, वो भी अपने गैराज में ले गया और गाड़ी दिखाई उसको, और महँगी गाड़ी। दूसरे मित्र को लगा मेरे से भी महँगी गाड़ी। कुछ दिनों बाद और धन कमाया, उस पुरानी गाड़ी को बेचा और, और महँगी गाड़ी खरीदी और फिर ले गया, आओ तुम्हें दिखाता हूँ। दोनों में यही चलता रहा कुछ वर्षों तक। दोनों एक दूसरे को अपनी अपनी लग्जरी गाड़ियाँ दिखाते रहे। कुछ दिनों बाद दोनों के रिश्तों में दरार आई और जो आपस में मित्र थे उन्होंने आपस में बोलना भी बंद कर दिया। और ये काम बात सुनने में बड़ी लग रही है कि हम थोड़ी करते होंगे इसको, लेकिन हम सब यही करते हैं। हम अच्छे जूते खरीदते हैं तो दो उद्देश्य होते हैं, एक तो जूता पहनने में कंफर्टेबल हो ये, और एक और दिमाग में पीछे चल रहा होता है, जान पूछकर दिखाना भी होता है, देखो मेरे पास ये जूता है, और कहने में भी कभी कसर नहीं छोड़ते, पता है कितने का है, पता है मेरा ये कपड़ा कितने का है, उसका कीमत बताने में कभी पीछे नहीं हटते। ये मानसिक पागलपन है, ये मानसिक बीमारी है। ये उस हरकत से कोई बहुत बड़ी हरकत या बहुत अलग हरकत नहीं है। जब बचपन में हम मेंढक को, जो कि अपने काम में लगा हुआ है, अपने जीवन को अच्छे से जी रहा है, जो बरसात का आनंद ले रहा है, उसे यूँ ही चलते चलाते कोई ढेला मार दिया, उसके जीवन में, अच्छे भले जीवन में हमने तरंगें पैदा कर दी, विचलन पैदा कर दिया। उपनिषद कहती है बदलाव होगा, परिवर्तन होगा, अवश्यम भावी है। और इस परिवर्तन से बचने का एक ही तरीका है, दूसरे के अस्तित्व को स्वीकार करो। हाँ, दूसरा भी है इस संसार में, उसकी भी जरूरतें हैं, उसकी भी आवश्यकताएँ हैं। वो जो सामने मेरे व्यक्ति बैठा है उसके भी अधिकार हैं इस सृष्टि में, चाहे वो प्राणी क्यों ना हो, और चाहे वो घर में रहने वाला, मेरे साथ रहने वाला मेरा व्यक्ति क्यों ना हो, मेरे अपने संबंधी, मेरे पति पत्नी भाई बहन क्यों ना हो, मेरा रिश्तेदार, मेरा अपने कंपनी में काम करने वाला कर्मचारी क्यों ना हो, सबके अपने अधिकार हैं। और जब हम उन अधिकारों को देना शुरू कर देंगे उन्हें, जितना उसकी हिस्सा था उस हिस्से को बांटना शुरू कर देंगे, तब एक निश्चिंतता जन्म लेगी। अध्यात्म कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बस जितना जिसका है उतना देते जाइए और अपना पूरा पुरुषार्थ करते जाइए धन संपत्ति कमाने में भी। अध्यात्म तो आपके साथ साथ चलते हुए आपको वहाँ तक ले जाएगा जिसे हम परम पद कहते हैं। इसलिए कई लोग मुझसे प्रश्न करते हैं, आपके मन में भी आते होंगे, आपने औरों से भी पूछे होंगे, हमने भी बचपन में कईयों से पूछे हैं कि जी ये बताइए अभी मैं इस समय मेरा जीवन ये है, मैं ईश्वर को कैसे प्राप्त करूँ? तो अलग-अलग तरह के उत्तर मिलते थे, पर जो सुंदर उत्तर हमें डॉक्टर धर्मवीर जी दिया करते थे वो ये कहते थे, जो कई बार मैं भी आपसे कहता हूँ, ये देखो तुम खड़े कहाँ हो, तुम क्या कर रहे हो, क्या स्थिति है तुम्हारी, बस उस अपने दायित्व को अच्छे से निभा लो। अगर तुम ब्रह्मचर्य में काल में हो, पढ़ रहे हो, उस दायित्व को अच्छे से निभाओ, तुम अपने आप अध्यात्म पर बढ़ोगे। अगर तुम गृहस्थ में हो तो गृहस्थ के दायित्वों को अच्छे से निभाओ, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम कब वानप्रस्थ की योग्यता पा गए। और अगर तुम वानप्रस्थ में अच्छे से अपने दायित्व निभा रहे हो तो एक दिन अपने आप आएगा कि चलो अब संन्यास ले लेते हैं। उसके लिए कोई योजना बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बस अपने आप संन्यास में प्रविष्ट हो जाओगे। जब हम अपने दायित्वों में दूसरों के अधिकारों को लगातार उन्हें देते रहते हैं, दूसरों के हिस्से को देते रहते हैं, तब हमारे भीतर एक संतोष, एक निश्चिंतता का जन्म होता है। और वो ठीक वैसा ही होता है जैसे किसी व्यक्ति ने अपनी बेटी की शादी के लिए कर्ज लिया हो, एक दो साल की कड़ी मेहनत के बाद थोड़ा थोड़ा पाई पाई करके पैसा लौटाया हो, और जब आखिरी किश्त उसने लौटा दी कर्ज की, तब उस पिता से पूछ करके देखेगा कितनी निश्चिंतता से सोता है। उस दिन उसको भूख बहुत अच्छी लगती है, उस दिन उसके चेहरे पर आपको खिलखिलाहट दिखाई देगी, उस दिन उसका सीना चौड़ा हो जाएगा और ऐसा लगेगा जैसे इससे बड़ा राजा कोई नहीं है। कारण और कुछ भी नहीं है, जिसका जितना था उतना दे दिया है, कोई बोझ नहीं है अब सर पर, कंधों पर कुछ है नहीं भार, अब आराम से जी सकता है, निश्चिंतता से जी सकता है। इसलिए दूसरे के अस्तित्व को, अधिकार को स्वीकार करना जरूरी है। आप सोच रहे होंगे कि मैं ये दूसरे का अस्तित्व, दूसरे का अधिकार, क्या इस मंत्र में कहीं इसकी चर्चा है? हाँ है। मंत्र कहता है तेन त्यक्तेन भुंजीथा। ये जो पूरा संसार है ना, जिसमें वास्तविक अधिकार ईश्वर का है, मिल्कियत, स्वामित्व, मालिकाना हक ईश्वर का है, स्थायी निवास ईश्वर का है। और क्योंकि ये संसार लगातार बदल रहा है, जगत्याम जगत, इसमें बाहर जो संसार दिख रहा है वो भी लगातार बदल रहा है, जगत्याम गति कर रहा है लगातार।
आज यहाँ कल वहाँ रहेगा। और इसके भीतर जो छोटे छोटे परमाणु वो भी लगातार गति कर रहे हैं। और वो दरअसल गति कर ही रहे, इसीलिए रहे हैं क्योंकि ईश्वर है। ईश्वर है तो गति हो रही है, बाकी प्रकृति का स्वभाव तो अपने मूल में चले जाना है। प्रकृति तो जड़ है, भला उसमें कहाँ से गति? प्रकृति तो जड़ है, भला उसमें कहाँ से सोच आ जाएगी? पर आगे कह रहे हैं, तेन त्यक्तेन भुंजी था तेन भुंजी था उस संसार से खूब उपयोग करो। तेन माने उस संसार से भुंजी था खूब भोग करो। ईशोपनिषद अध्यात्म की उपनिषद मानी जाती है। लेकिन आप सोचिए, उसकी पंक्ति कहती है, भुंजी था, भोग करो। कौन कहता है भोग और अध्यात्म दो अलग अलग चीज़ें हैं? नहीं है दो अलग अलग चीज़ें। भोग मुझे ज़िंदा रखता है और अध्यात्म मुझे अपने जीवन का अंतिम लक्ष्य देता है। दोनों एक ही चीज़ें हैं, एक दूसरे की पूरक हैं। जीवित नहीं रहेंगे तो भला ध्यान क्या करेंगे? जीवित नहीं रहेंगे तो रास्ते पर चलेंगे कैसे? भुंजी था, भोग तो करने पड़ेंगे। और जो कर्म मैंने पिछले जन्मों में कर रखे हैं उनको भोगना भी तो पड़ेगा। भुंजी था, इसलिए ईश्वर का स्वयं आदेश है, भोग करो। किससे करें? तो बोले तेन, इस संसार से भोग करो, जिस संसार पर ईश्वर का हक है, क्योंकि भगवान स्वयं तो खाता नहीं है। ऐसा तो है नहीं भारत के प्रधानमंत्री पूरी धरती पर एक साथ पैर पसार करके सो जाएँगे, पूरे भारत पर पैर पसार करके सो जाएँगे ना। प्रधानमंत्री को भी रहने के लिए उतनी जगह चाहिए जितनी मुझे। तो भगवान को तो कुछ चाहनी चाहिए नहीं, कुछ खाना नहीं है, कहीं रहना नहीं है। भोग तो केवल आपके लिए है। पिता ने जो कुछ कमाया है बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए ही तो कमाया है। एक अच्छी सरकार अगर कुछ टैक्स ले भी रही है तो किसके लिए? हमारे लिए ही तो ले रही है। व्यवस्थाएँ सारी हमारे लिए ही तो हैं। तो अगर संसार में भगवान की मालकियत है, भगवान का स्वामित्व है, भगवान ही सब जगह रहता है, तो किसके लिए? हमारे लिए। वो रहता ही सब संसार में इसलिए ताकि ये सारा संसार चलता रहे और मुझे भोग करने के लिए चीज़ें मिलती रहे। नहीं तो जिस स्थान को ईश्वर छोड़ देगा, हालाँकि छोड़ेगा नहीं कभी, ये संभव नहीं है, लेकिन जिस स्थान को ईश्वर छोड़ देगा वो स्थान अपने आप निर्जीव हो जाएगा, वो अपने आप प्रलय की तरफ़ चला जाएगा, वो पेड़ सूखने लगेगा, वो फल सड़ने लगेगा, वो धरती अपने आप टूटने लगेगी, वो सूरज अपने आप ठंडा होने लगेगा, जिस जिस स्थान को ईश्वर छोड़ देगा। तो अगर ईश्वर है तभी संसार में जगत्याम जगत गति हो रही है, मूवमेंट हो रही है, तभी ये संसार मुझे भोग करवा रहा है। उपनिषद कहते हैं भुंजी था, खूब भोग करो, अपनी आवश्यकता की हर चीज़ तुम्हें यहाँ पर मिलेगी। ये इतना बड़ा बाज़ार है कि तुम एक बार घूम करके देखो सब मिलेगा, लेकिन नियम यह है कि फ्री में कुछ नहीं मिलेगा।
ऐसा नहीं है कि तुमने बाजार से टोकरी भर ली, काउंटर पर बिना आए और सीधे सामान लेगा नहीं, सिक्योरिटी गार्ड खड़ा होता है। पहले यह बताइए कि काउंटर पर आपने पैसे दिए या नहीं दिए। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने पूरी टोकरी भरी और निकल गए। उस टोकरी में आपका अधिकार कितना है? जब काउंटर पर खड़ा व्यक्ति जब आपका बिल बनाएगा और तब जब वो छोड़ेगा सामान को, लीजिए ये तुम्हारे लिए छोड़ दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, जब काउंटर पर खड़ा व्यक्ति बिल के साथ तुम्हारे हाथ में सामान देता है, वो सामान मेरा होता है। और जो मैं घूम घूम कर घूम घूम कर इकट्ठा कर रहा हूं वो मेरा नहीं है अभी, वो मेरी चॉइस है, वो मेरी पसंद है, मेरी जरूरत हो सकती है, लेकिन अभी सामान वो मेरा हुआ ही नहीं है। मेरा सामान वो होगा जो मुझे काउंटर पर खड़ा व्यक्ति देगा, छोड़ेगा मेरे लिए, ये तुम्हारे लिए छोड़ दिया गया है। और जो मेरे लिए छोड़ा ही नहीं गया वो मैं नहीं ले जा सकता बाहर। यानी भुंजी था, भोग करो, किससे? तेन, उस संसार से भोग करो। लेकिन वो संसार कैसा होना चाहिए? क्या पूरे से भोग कर लूं मैं? क्या कहीं भी अपना डेरा जमा दूं? क्या कुछ भी तोड़ करके खा लूं? क्या कुछ भी उठा के उपयोग कर लूं? ना। त्यक्तेन, जो मेरे लिए छोड़ा गया है, यानी जिस पर मेरी हिस्सेदारी है, जिसके लिए मैंने पे किया है, जिसके लिए मैंने कर्म किए हैं। ईश्वर ने सबके अधिकार का सबको दे रखा है, दूसरे के अधिकार का मत छीनिए। मेरे लिए वो छोड़ा ही नहीं गया है, मेरे लिए जितना हिस्सा छोड़ा गया है उतने को लीजिए। इस त्यक्तेन शब्द में समाज शास्त्र भरा हुआ है और अध्यात्म भरा हुआ है। तो समाज और अध्यात्म ये दोनों कैसे साथ साथ चलते हैं, इस एक पंक्ति से, एक शब्द से, त्यक्तेन, इसकी चर्चा हम कल करेंगे। आज की इस कक्षा को हम यहीं विराम देते हैं।